महाराष्ट्र स्टेट इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन में एक नई भर्ती आ चुकी है और इस वीडियो को देख करके आप अपना आवेदन अपने मोबाइल से कर पाएंगे। ये भर्ती है एई के लिए और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर तीन तरह के पद हैं, assistant engineer transmission, assistant engineer telecommunication और असिस्टेंट इंजीनियर सिविल। सबके पद यहाँ पर आपको दिख जाएगा। अगर आप यहाँ बात करें पे स्केल की तो यहाँ पर आपका पे स्केल उनचास हज़ार से शुरू होकर के एक लाख उन्नीस हज़ार तक जाता है। यहाँ पर जो आपको क्वालिफिकेशन देना होगा तो ट्रांसमिशन के लिए बैचलर डिग्री चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। उसी तरह असिस्टेंट इंजीनियर टेलीकम्युनिकेशन के लिए ये बैचलर डिग्री इलेक्ट्रॉनिक्स और टेलीकम्युनिकेशन में होनी चाहिए। सिविल वाले के लिए आपके पास बैचलर डिग्री चाहिए सिविल इंजीनियरिंग या फिर टेक्नोलॉजी में। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि इंजीनियरिंग में बैचलर डिग्री रखने वाले इसका आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर आपकी उम्र कम से कम 18 साल तो होगी ही होगी, अधिकतम हो सकती है 38 साल। जो रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट होंगे उनकी अधिकतम उम्र 43 साल हो सकती है। यहाँ पर आपका सिलेक्शन ऑनलाइन टेस्ट के आधार पर होगा। आपका जो सेंटर हो सकता है उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। चूँकि महाराष्ट्र की भर्ती है इसलिए आपके जो सारे सेंटर होंगे महाराष्ट्र से ही होंगे। यहाँ पर ओपन कैटेगरी को सात सौ रुपये देना होगा, रिजर्व कैटेगरी को साढ़े तीन सौ रुपये देना है। दिव्यांग बिना किसी शुल्क के इसका आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं और सारी जानकारी, तो इस नोटिस का लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ जा कर के आप इसको ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि आवेदन करने से पहले आपको Notification पढ़ना चाहिए, तभी आपको पूरी जानकारी सटीक तरीके से मिल पाती है। आवेदन करने का लिंक भी हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही दे देंगे, जहां पर जा कर के आप इस तरह के पेज पे आ जाएंगे। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा और उसके लिए आपको यहाँ क्लिक करना है। जब आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आपको बेसिक जानकारी भरनी होगी, जैसे कि पहले आपको अपना पहला नाम भरना है, फिर उसी को एक बार और भरना है ताकि इसे कंफर्म किया जा सके। उसी तरह अगर आपका कोई मिडिल नेम है तो भरिए, उसी तरह लास्ट नेम। अंतिम में आपका पूरा नाम यहाँ दिखने लगेगा। नीचे जाने पर आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर भरना होगा, मोबाइल नंबर को दोबारा भरना है। अगर आपका कोई अल्टरनेट नंबर है तो भर सकते हैं, नहीं तो आपको ईमेल आईडी भरनी है, डोमेन सेलेक्ट करना है और उस पूरे ईमेल आईडी को दोबारा यहाँ पर भर करके इस कैप्चा कोड को यहाँ फिल करना है और सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। आप अगले पेज पर भेज दिए जाएंगे। आपके मोबाइल नंबर पर और ईमेल आईडी पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड भेजा जा चुका है। यहाँ पर आपको अपना फ़ोटोग्राफ अपलोड करना है। यहाँ पर चेक बॉक्स पे ट्रिक करना होगा कि ये आप ही का फ़ोटो है। यहाँ पर आपको सिग्नेचर अपलोड करना है और यहाँ पर सिग्नेचर के लिए भी आपको कंफर्म करना होगा। ये दोनों चीज़ें अपलोड करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है। अब बारी है आपको बेसिक डिटेल भरने की। जैसे पहले वाले में बताना है कि क्या आप महाराष्ट्र से हैं, यहाँ पर आपको बताना है कि आप किस पद के लिए आवेदन कर रहे हैं। उसके बाद आपको अपनी कैटेगरी चुननी होगी।
अगर आपकी कोई सब कैटेगरी है तो उसको यहाँ पर फिल करना है। अगर आप हैंडीकैप हैं और 40 परसेंटेज से अधिक आपका मार्क है तब आपको यहाँ पर यस करना होगा। यहाँ पर आपको टाइप ऑफ डिसेबिलिटी बताना होगा कि मतलब आप किस तरह के डिसेबल पर्सन है। यहाँ पर उसी तरह के डिसेबल वाले कुछ चीज़ों को भरना है। नीचे अगर आप जाएंगे जो लोग डिसेबल नहीं होंगे तो उनको ये सारी चीज़ें नहीं भरनी होगी, क्योंकि ये उन्हीं लोगों के लिए है जो कि डिसेबल होंगे। अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरी से होंगे तो अब आपको कास्ट सर्टिफिकेट नंबर भी देना होगा, कब जारी हुआ था उसको यहाँ पर बताना होगा। अगर आप ई डब्ल्यू एस से हैं तो आपको ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट देना है, अन्यथा आपको इसे देना ज़रूरी नहीं है। अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप अनाथ हैं, तो आप यस या फिर नो कर सकते हैं। आगे पूछा जाता है कि क्या आप M S E T C L में एम्प्लॉई हैं, तो अगर आप हैं तो यस करिए, नहीं तो नो करना है आपको। नीचे जाना है और यहाँ पर आपको अपनी नेशनलिटी को बताना है। यहाँ पर ऑटोमेटिक इंडियन ही होगा। यहाँ पर आपको एग्जामिनेशन सेंटर का प्रेफरेंस देना होगा। तीन सेंटर भरना है आपको। आपकी दसवीं की मार्कशीट के अनुसार डेट ऑफ बर्थ है उसको यहाँ फिल करना है। यहाँ पर मेल फीमेल या फिर अदर वाले में से फिल करना है। अपनी शादी के बारे में बताना है, unmarried, married, widow, widower, divorce जो भी है। यहाँ पर पिता का पूरा नाम, यहाँ पर माता का पूरा नाम। अगर आपकी शादी हो चुकी है तो यहाँ पर आपको पत्नी का नाम या फिर अगर आप महिला हैं तो पति का नाम बताना होगा। अगर आपके जो पति या फिर पत्नी है कभी नाम उन्होंने चेंज किया है तो उसको आप यहाँ यस करके बता सकते हैं। अगर नहीं किया है तब इसको भरने की ज़रूरत ही नहीं है, यहाँ पर सीधे आप नो कर दीजिए। अब बारी है आपका एड्रेस की। एड्रेस में आपको सबसे पहले करस्पॉन्डेंस एड्रेस को भरना होगा। अगर आपका परमानेंट एड्रेस करस्पॉन्डेंस एड्रेस के बराबर है, मतलब कि दोनों सेम है, तो आपको सीधे इस चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है। ऑटोमेटिक यहाँ वाला पता नीचे भी भर जाएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे जा कर के पिन कोड भरने के बाद यहाँ पर जीएसटी के बारे में बताना होगा। परमानेंट वाले को ही सिलेक्ट करिए। अब यहाँ पर आपके फार्म के हिसाब से आपका अमाउंट दिखने लगेगा। अमाउंट दिखने के बाद यहाँ पर आपको सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना होगा। उसके बाद अगले पेज पर आपको अपने हाई स्कूल के डिटेल के बारे में बताना होगा, जो आपकी ग्रेजुएट डिग्री है उसके बारे में भी बताना होगा। सबसे पहले अगर हम हाई स्कूल की बात करें तो यहाँ पर बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी का नाम लिखना है। आपकी स्ट्रीम कौन सा है आपको उसको यहाँ बताना होगा। डेट ऑफ पासिंग आपको यहाँ भरना है और यहाँ पर मोड ऑफ एजुकेशन, तो यहाँ पर फुल टाइम पार्ट टाइम तो आप कर सकते हैं, यहाँ पर परसेंटेज बता देना है। उसी तरह बारहवीं का डिटेल आपको यहाँ भरना होगा। जो आपकी ग्रेजुएशन वाली डिग्री है, बीई है, बीटेक है, जो भी है, उसका डिटेल उसी तरह आपको यहाँ पर भरना है। इसके बाद अगर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन है तो आप उसको यहाँ भर सकते हैं। नीचे जा कर के अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आप उसको यहाँ भरिए। यहाँ पर आपको अपने लैंग्वेज के बारे में बताना होगा कि आपको कौन-कौन सी भाषा आती है। चूँकि ये महाराष्ट्र की भर्ती है इसलिए मराठी आनी चाहिए, हिंदी हो, हो सकती है और इंग्लिश हो सकती है। जो भी आप भरेंगे अगर उसको आप बोलना, लिखना और पढ़ना जानते हैं तो तीनों पर आप ट्रिक कर देंगे और उसके बाद यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है। ये जो फार्म दिख रहा है आपको, हम हैंडीकैप वाले के लिए भर रहे हैं, तो यहाँ पर हमें कोई भी फीस का पेमेंट नहीं करना है। तो अब आपका फार्म लगभग लगभग कंप्लीट हो चुका है। ये आपके फार्म का प्रीव्यू है, आप इसे एक बार सही से मिला लें। अगर कहीं पर कोई गलती है तो आप इसे बैक करके सही कर सकते हैं। अगर कहीं गलती नहीं है तो यहाँ पर आपको अपना पूरा नाम भरना है। I agree के सामने चेक बॉक्स पे ट्रिक करना होगा और कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। अगले पेज पर आपको अपने बाएं हाथ के अंगूठे का निशान को यहाँ पर अपलोड करना होगा। आपको हैंड रिटन डिक्लेरेशन को भी यहाँ पर अपलोड करना है। अगर आप इसकी Notification को पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको ये मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए ये है आई और उसके बाद आपको अपना नाम लिखना है। Hereby declare that all the information submitted by me in the application form is correct, true and valid. I will present the supporting document as and when required. तो ये चीज़ें आपको लिख करके सादे पेज पर उसका फ़ोटो लेकर के और उसको यहाँ पर अपलोड करना है। यहाँ पर इस कैप्चा कोड को यहाँ फिल करके इंटर करना होगा। अब यहाँ पर आपको सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर करने के बाद आपको सीधे पेमेंट करना होगा और आपका फार्म कंप्लीट कर दिया जाएगा। अगर आपकी कैटेगरी ओबीसी होगी या फिर जनरल होगा तो उस हिसाब से आपको पेमेंट करना पड़ेगा। इस तरह बड़े ही आसानी से आप अपना फार्म कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पर इस फार्म को हम केवल एक डेमो के तौर पर फिल कर रहे थे ताकि आपको पूरी जानकारी दे पाएँ। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आवेदन करने में अगर आपको कहीं दिक्कत होती है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you.